नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि तमिलनाडु में फिर से NEET को लेकर एक तरीके से विरोध स्टार्ट हो चुका है। NEET यानी कि नेशनल एलिजिबिलिटी एंट्रेंस टेस्ट। जो बच्चे मेडिकल कॉलेज में दाखिला चाहते हैं, एमबीबीएस या बीडीएस, जहां पर वो डेंटल या मेडिकल कॉलेज के अंदर दाखिला चाहते हैं, तो उनको उस दाखिले के लिए इस टेस्ट को पास करना होता है। और तमिलनाडु ने जब से ये NEET लागू हुआ तब से लेकर तमिलनाडु ने इस NEET का फुल ऑन जोर शोर से विरोध ही किया है और अपने राज्य के अंदर कहा है कि हम अपने राज्य के अंदर इस NEET को लागू नहीं होने देंगे। तो एक तरीके से NEET प्रोटेस्ट यहाँ पर निकल के सामने आता है। बार बार वहां से हमारे सामने ऐसी ऐसी फुटेज आती हैं जहां पर बच्चे बार बार बोल रहे हैं कि कैंसिल NEET, कैंसिल NEET। तो आज जानेंगे कि तमिलनाडु विरोध क्यों कर रहा है और NEET को लेकर हमारे सामने क्या-क्या समस्याएं हैं, उन सब चीजों को हम इस वीडियो के अंदर बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, NEET के खिलाफ जो कानूनी लड़ाई जो है तमिलनाडु के द्वारा आज भी जारी है। सर्वोच्च न्यायालय ने 2017 में NEET को, NEET से जो एक तरीके से छूट दी थी तमिलनाडु को, और अब कहा है कि हम और आपको ज्यादा छूट नहीं दे सकते हैं। इसको लेकर एक बार हम परिचय बात कर लें या फिर कि इसके बैकग्राउंड के बारे में बात कर लेते हैं NEET के। देखिए, NEET का मतलब जैसे मैंने आप लोगों को बताया नेशनल एलिजिबिलिटी एंट्रेंस टेस्ट है। पहले इसको All India Pre-Medical Test के नाम से जाना जाता था, AIPMT के नाम से इसको जाना जाता था। और ये जो एक एग्जाम है जिसके थ्रू जो बच्चे हैं MBBS, BDS इस तरीके के उनको कोर्स करने हैं, तो यहाँ पर मेडिकल कॉलेज के अंदर इनको एडमिशन देने के लिए ये NEET एग्जाम दिया जाता है। और ये जो NEET है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा इसको कंडक्ट करवाया जाता है। अब थोड़ा बहुत इतिहास के तौर पे हम बात कर लेते हैं। देखिए, NEET को एक तरीके से लागू करवाया गया था या फिर कहें कि NEET का प्रस्ताव जो रखा गया था वो रखा गया था मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा। आज की डेट में इसको नेशनल मेडिकल कमीशन के नाम से जाना जाता है। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक तरीके से नोटिफिकेशन निकाला था, 2009 की बात कर रहा हूं मैं। 2009 में एक नोटिफिकेशन इन्होंने निकाला। उन्होंने कहा कि जिनको एमबीबीएस और बीडीएस बनना है उनके यानी कि इनके इन कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए एक तरीके से आपको NEET का एक पेपर आपको देना होगा। 2009 में एमसीआई ने यह बात बोली थी। 2013 में Supreme Court ने इस तरीके के प्रावधान को या फिर कहें कि NEET जिस तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया था एमसीआई के द्वारा, इसको असंवैधानिक करार कर दिया। कहा कि एमसीआई के पास इतनी पावर नहीं है कि वो रेगुलेट कर सके जो भी मेडिकल कॉलेज हैं उनमें एडमिशन लेने को, उनके पास ना कोई अथॉरिटी है ना कोई पावर है। 2013 में जिस तरीके का Supreme Court ने एक तरीके से यहाँ पर वर्डिक्ट निकाला था कि असंवैधानिक घोषित कर दिया था NEET को, 2016 में फिर से न्यायमूर्ति अनिल आर दवे, ये वही थे जिन्होंने 2013 में अपना असहमति वाला फैसला सुनाया था, जिस तरीके से मतलब असंवैधानिक करार दिया था, ये उसी टाइम के थे। तो 2016 में न्यायमूर्ति अनिल आर दवे ने क्या किया, पांच न्यायाधीशों की एक पीठ थी और अपने इस 2013 के निर्णय को दोहरा दिया। मतलब कि एक तरीके से इन्होंने कहा कि NEET जो है एक तरीके से मैंडेट यानी कि अनिवार्य कर दिया गया था। अब यहाँ पर जैसे ये अनिवार्य कर दिया जाता है तो काफी सारे जो एक तरीके से जो स्टेट्स हैं, जो राज्य हैं, उनको यहाँ पर काफी ज्यादा चिंता हुई। तब यहाँ पर 2016 में केंद्र सरकार ने एक अध्यादेश, एक ऑर्डिनेंस निकाला। उसके द्वारा यहाँ पर जो कुछ राज्य थे जो सर्वोच्च न्यायालय ने 2016 के अंदर कहा कि ये सभी राज्यों के अंदर लागू होगा, पूरे देश के अंदर लागू होगा, तो वहां पर कुछ राज्यों को इससे छूट प्रदान कर दी गई थी, क्योंकि तमिलनाडु ने इसका शुरुआत से ही इसके प्रवेश परीक्षा का पुरजोर विरोध किया था और शुरुआत में NEET आधारित दाखिले से तमिलनाडु को एक तरीके से छूट मिल गई थी। अभी जानेंगे कि तमिलनाडु इतना विरोध क्यों कर रहा है, अब इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए इसका रीजन क्या है। देखिए तमिलनाडु ने जब NEET अदा एक तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया था, तो इंट्रोड्यूस करने के बाद इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा बच्चों के ऊपर, या फिर इस NEET से जो सीट है, जो बच्चे जो हैं वो दाखिला ले रहे हैं, उस सीट के ऊपर कितना इफेक्ट पड़ेगा, इसके लिए, इसकी जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया जाता है। उस कमेटी की अध्यक्षता की जाती है हाई कोर्ट के एक रिटायर्ड जज ए के राजन के द्वारा। ए के राजन ने इस मतलब कि इसकी कहीं की विश्लेषण किया और कहा कि देखिए मेडिकल कॉलेज में जो प्रवेश के लिए सिर्फ आप एकमात्र यानी सोल मानदंड रख रहे हैं, नॉर्म रख रहे हैं कि NEET के आधार पर ही मेडिकल कॉलेज के अंदर एडमिशन लिया जाएगा, तो उससे क्या होगा, सीटों के ऊपर बहुत ज्यादा भयानक प्रतिकूल यानी एडवर्स इफेक्ट पड़ने वाला है, यानी विपरीत, इससे फायदा नहीं, इससे नुकसान होने वाला है। ऐसा ए के राजन की कमेटी जो थी, या कि इनके द्वारा जो गठन किया गया था, एक जो कमेटी बनाई गई थी, उन्होंने ये बात बोली। ऐतिहासिक रूप से जो Tamil Nadu board of secondary examination, जो यहाँ पर उत्तीर्ण यानी कि जो पास करने वाले स्टूडेंट थे, उनको काफी ज्यादा नुकसान होने वाला था, क्योंकि जो NEET है, NEET सीबीएसई जो पास आउट जो जो स्टूडेंट है उनके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद था। साथ ही साथ NEET के बाद जो मेडिकल कॉलेज के बाद जो दाखिला लेने वाले जो अधिकांश छात्र थे वो कोचिंग लिए हुए थे। आपको पता है कि जैसे कोचिंग सेंटर हमारे देश में बहुत ज्यादा बूम कर रहा है, बिलियन डॉलर्स की एक तरीके से मैं बात करूं, अरबों डॉलर की एक कोचिंग सेंटर हब खड़ा हो गया हमारे देश में। वो किसी भी सेक्टर में बात कर लो आप, चाहे आप UPSC की बात कर लो, चाहे आप NEET जेई की एग्जाम की बात कर लो, आप हर एक क्षेत्र में बात कर लो जहां पर कोचिंग सेंटर्स आ जाते हैं वो बिलियंस मतलब कि अरबों डॉलर का एक व्यापार खड़ा हो चुके हैं। जहां पर बोला गया है कि ये जो कोचिंग सेंटर है वो किसी विशेष सब्जेक्ट के ऊपर आपको मतलब कि उसमें पकड़ नहीं करवाते, मास्टर नहीं करवाते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ एग्जाम कैसे क्रैक कर रहे हैं, एग्जाम में कैसे प्रश्न पूछे गए हैं, उनके उत्तर कैसे देने, उन्हीं के ऊपर ध्यान केंद्रित होता है। ये सब बातें किसके द्वारा बोली गई थी? न्यायमूर्ति ए के राजन ने अपनी इस रिपोर्ट के अंदर बात बोली थी। इसके अलावा NEET की शुरुआत में यह सुनिश्चित किया गया था कि केवल देखिए मेडिकल सीटों की तलाश करने वाले जो मेधावी छात्र हैं उनके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होगा। जो एक तरीके से कैप्टे, कैप्टेशन जो फीस है जमा करने की जो प्रथा है वो कहीं ना कहीं समाप्त हो जाएगी। जो भ्रष्टाचार था वो कहीं ना कहीं उस तरीके से जिससे भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिल रहा था वो कम हो जाएगा। हालांकि जो NEET है वो ये मानता है कि जो सभी उम्मीदवार हैं वो उनकी जो स्थिति है वो एक जैसी है, उनको एक ही जैसी जो प्रॉब्लम है उनका सामना करना है। NEET एक NEET को तो ये नहीं पता ना, जो एक एग्जाम है इसको ही नहीं पता कि जो स्टूडेंट है वो उनके बैकग्राउंड अलग है, उनके इकोनॉमिक बैकग्राउंड अलग है, सोशल बैकग्राउंड अलग है। वो तैयारी करने के लिए कोचिंग के कोचिंग में जो जाएंगे उनकी फीस वो कहाँ से देंगे। तो ए के राजन जो जो रिपोर्ट है जो इस तरीके की बात जो NEET बोलता है उसको बहुत बड़ा एक फॉल्ट बताया कि त्रुटि त्रुटिपूर्ण दृष्टिकोण के रूप में इसे उजागर किया। अब यहां पर हम बात करते हैं जो राजनेताओं के जो तर्क हैं। देखिए NEET जब लागू हुआ, NEET लागू होने के बाद जो रिपीटेड अटेम्प्ट दिए गए किसी भी प्रतिष्ठित कॉलेज के अंदर एडमिशन के लिए 2016 के अंदर 12.47 से बढ़कर 71.42% बढ़ गया हमारे देश के अंदर 2020-21 की अगर बात करूं। अभी सेकेंडरी ऑफ थर्ड टाइम मतलब कि जो दूसरी या तीसरी बार जो परीक्षा देने वाले जो प्रतिष्ठित मेडिकल सीट प्राप्त करने के लिए वित्तीय और सामाजिक संसाधनों की आवश्यकता होती है। मतलब कि एक बार एक बच्चे ने अपना फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट दिया, नहीं हुआ, वो सेकंड थर्ड टाइम अटेम्प्ट देने की कोशिश करा, तो सोचिए उसके परिवार की इतनी फाइनेंशियल और सोशल रिसोर्स उसके पास नहीं है कि वो वहां पर उस बच्चे को इतनी ज्यादा कोचिंग या फिर इतनी ज्यादा फीस वहां पर वो प्रोवाइड करा सके। ये गरीब और सामाजिक जो लोग हैं, जो पिछड़े जो लोग हैं, उनके लिए काफी ज्यादा एक पहुंच की दूर की बात हो जाती है। जिनका सपना होता है कि वो मेडिकल कॉलेज में जाएंगे, डॉक्टर बनेंगे, तो उनके लिए काफी ज्यादा एक एडवर्स इफेक्ट डाल रहा था ये। अब NEET के सामने जो संभावित चुनौतियां उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आता है कोचिंग सेंटर्स। देखिए आप जहां पर बात करें कोचिंग सेंटर की, हमारे देश में कोचिंग सेंटर हर जगह आप देखते हैं बूम कर रहे हैं और एक तरीके से कोचिंग सेंटर बहुत ज्यादा गलत है। जितने भी जो ला रहे हैं, चाहे वो UPSC हो, चाहे वो NEET जेई हो, किसी भी तरीके का कोचिंग सेंटर हो, वो गलत ही है। रीजन ये है कि आप जब भी कोई फॉर्म फिल करते हैं तो गवर्नमेंट जो है फॉर्म फिल करते समय आपको किसी कोचिंग सेंटर से मान्यता प्राप्त नहीं मांगती कि आपने इस फलाना कोचिंग सेंटर से कोई आपने कोच वहां से कोई कोचिंग ले रखी है नहीं ले रखी है, आपके पास कोई सर्टिफिकेट है या नहीं। वो सिर्फ आपसे टेंथ प्लस टू ग्रेजुएशन इससे रिलेटेड ही चीजें मांगती है। अब बात यह आ जाती है कि कोचिंग सेंटर्स गलत हैं, लेकिन ये कोचिंग सेंटर चलाए क्यों जाते हैं? देखिए ये हमारा दुर्भाग्य ही है या फिर कहें कि भारत का दुर्भाग्य ही है, ये इतना मतलब कि फल फूल नहीं पाया एजुकेशन सेक्टर के अंदर कि बच्चों को उनके स्कूल के अंदर ही इतनी अच्छी शिक्षा दी जाए कि वो किसी कोचिंग सेंटर में जाए ही ना, उनकी एजुकेशन इस लेवल पे इंक्रीज की जाए, उनका मानसिक जो एक तरीके से डेवलपमेंट है स्कूल लेवल पे, कॉलेज लेवल पे इतना अच्छा कर दिया जाए कि उनको किसी कोचिंग सेंटर की जरूरत पड़े ही ना। अब यहाँ पर क्या देखिए, कोचिंग सेंटर हैं, इतने सारे कोचिंग सेंटर होंगे, अरबों डॉलर का कोचिंग सेंटर हमारे देश के अंदर बढ़ता जा रहा है, ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह ये हो रहा है, जिससे क्या हो रहा है कि जो माध्यमिक स्तर है, जो मिडिल क्लास है, जो पुअर क्लास है, उनके ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर बढ़ रहा है। और ये जो कोचिंग सेंटर है वो एग्जाम कैसे क्रैक करें, सिर्फ और सिर्फ उसके ऊपर फोकस करता है, ना कि किसी सब्जेक्ट में महारत कैसे हासिल करें उसके ऊपर। इसके अलावा हम बात करते हैं जो इसका संचालन है। देखिए, एक प्रतिरूपण आता है, प्रतिरूपण बोले तो हमारे सामने वेश बदलकर जो बच्चे अच्छे हैं, जो मेडिकल जो ये जो NEET है वो क्लियर कर सकते हैं, तो वहां पर जो बच्चा NEET नहीं क्लियर कर सकता उसकी जगह पे कोई अच्छा बच्चा बैठा दिया जाता है। इस तरीके के मामले NEET में सामने आते हैं। सीबीआई ने अभी हाल ही में एक ऐसे रैकेट का खुलासा भी किया जिसके अंदर आठ लोगों को गिरफ्तार किया। देखिए, इस तरीके का रैकेट पकड़े जाना जो योग्यता की अवधारणा को चुनौती ही तो दे रहा है कि कह रहे हैं कि योग्यता के आधार पर मेरिट के बेस के ऊपर आपको कॉलेज के अंदर एडमिशन दिया जाएगा, तो वहां पर ऐसे ऐसे बच्चे बिठाए जा रहे हैं जो किसी दूसरे का एग्जाम दे रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा रीजन हमारे सामने आता है इसका फेलियर होने का। इसके अलावा आर्थिक असमानता, देखिए कहा तो यह जाता है कि आप NEET एग्जाम दीजिए, NEET एग्जाम देने के बाद आप ऐसे कॉलेज में जाएंगे जहां पर फीस कम होगी, आपको अच्छी शिक्षा वहां पर मिलेगी। इसके अलावा देखिए, जो NEET के एग्जाम देने के बाद उनके अंक कम आ जाते हैं, वो तो किसी प्रतिष्ठित जो प्राइवेट कॉलेज हैं या फिर जो डीम्ड विश्वविद्यालय हैं उनके अंदर तो बहुत अच्छे निजी निजी कॉलेज के अंदर क्या करते हैं, उनके अंदर एडमिशन ले जाते हैं। जहां पर जो गरीब है, जो मिडिल क्लास है, जो पुअर क्लास है, उस क्लास के जो बच्चे हैं, जो मेधावी हैं, उनको कहीं ना कहीं वो बाहर कर देते हैं। तो एक यहाँ पर इकोनॉमिक इनइक्वालिटी यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। वर्तमान की स्थिति क्या है, देखिए राष्ट्रपति ने वर्ष 2017 में तमिलनाडु विधानसभा द्वारा एक पूरी सम्मति से यानी सर्वसम्मति से दो विधेयक पारित किए थे, उसको मंजूरी देने से मना कर दिया। ये दो विधेयक क्या कहते थे, जो ग्रेजुएट हैं और जो मतलब कि जो अंडर ग्रेजुएट है, जो पोस्ट ग्रेजुएट है, तो उनको NEET के आधारित जो परीक्षा दी जा रही है, NEET के ऊपर यानी NEET एग्जाम दिया जाना है, आप उससे ही छूट दीजिए, इनको सीधा एडमिशन दे दीजिए। तो 2017 में जो प्रेसिडेंट है उन्होंने इन विधायकों को नामंजूरी दे दी थी। 2021 में तमिलनाडु ने, तमिलनाडु की जो विधानसभा है उसके द्वारा एक और विधेयक लाया जाता है। वहां पर क्या कहा जाता है कि बारहवीं कक्षा की जो बोर्ड है उस परीक्षा के अंकों के आधार पर एमबीबीएस और बीडीएस जो कॉलेज है उनके अंदर सीधा ही छात्रों को एंट्री दे दीजिए। ये एक नए विधेयक लाया जाता है। 2022 फरवरी 2022 में राज्य राज्यपाल ने इस विधेयक को वापस लौटा दिया। वापस लौटाने के बाद सदन के द्वारा यानी कि राज्यसभा के जो बात करूं कि विधानसभा के द्वारा इस विधेयक को फिर से राज्यपाल को वापस भेज दिया जाता है। अब राज्यपाल इस विधेयक को क्या करता है, गृह मंत्रालय भेज दिया जाता है राष्ट्रपति की सहमति के लिए। अब गृह मंत्रालय ने जो Anti NEET है, यानी कि जो यहाँ पर NEET विरोधी जो कानून विधेयक है, उसके लिए तमिलनाडु सरकार से स्पष्टीकरण मांगा है कि आप ऐसा चाह क्यों नहीं। देखिए, तमिलनाडु का एक तरीके से कहना यह है कि हमारे यहाँ पर आप कॉलेज हैं, हमारे यहाँ पर जो कॉलेज है, आप नॉर्थ इंडिया से जो है वो बच्चे आते हैं, यहाँ पर एडमिशन लेते हैं क्योंकि NEET का एग्जाम वो दिए हुए हैं, उन्होंने अच्छी कोचिंग ली हुई है। हमारे बच्चों ने NEET की कोचिंग नहीं ली हुई है। अब यहाँ पर इनके बीच में जो कंपटीशन होता है, बजाय ये जीत जाते हैं और यहाँ पर इस कॉलेज में जाके ये एडमिशन लेते हैं, एडमिशन लेने के बाद ये अच्छी शिक्षा लेते हैं और यहाँ से निकलकर, तमिलनाडु से निकलकर अपने अपने राज्य में जाकर वो वहाँ पर डॉक्टरी करने लग जाते हैं। तो इससे हमारा ही नुकसान हो रहा है। ये एक तरीके से तमिलनाडु का आर्ग्यूमेंट है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को NEET से रिलेटेड जो तमिलनाडु का आर्ग्यूमेंट है वो अच्छे से समझ में आ गया, उनकी क्या परेशानियां हैं, कोचिंग सेंटर को लेकर जो चीजें हैं वो अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। और काफी एक वैलिड पॉइंट है, जैसे कोचिंग सेंटर से रिलेटेड है, कोचिंग सेंटर कैसे आज की डेट में अरबों डॉलर का व्यापार बन गया है, जो कहीं ना कहीं भारत सरकार की एक तरीके से फेलियर को ही दर्शाता है कि उन्होंने अच्छी शिक्षा नहीं दी होगी तभी बच्चा बाहर जाकर प्राइवेट संस्थान से अधिक पैसे देकर वो कोचिंग ले रहा है, अधिक शिक्षा ले रहा है। तो एक तरीके से यहाँ पर भारत सरकार की फेलियर को भी वो चीजें दिखाता है। तो वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो बेशक इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवारजनों के साथ, और साथ ही साथ चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.